अभी तक हम कोर्ट में इसलिए जाते थे और हार जाते, बट अब ऐसा एमसीक्यू में ना हो पाएगा। अब हम भी पीछे नहीं रहने वाले, हम 30% में अपना न्याय ले लेंगे। एक बहुत अच्छी खबर आई है CA Final स्टूडेंट्स के लिए जो नवंबर 2024 में एग्जाम लिख रहे हैं या उसके बाद जो लिखेंगे उन सब के लिए। CA Final की बात चल रही है, इंटरमीडिएट और फाउंडेशन की बात नहीं चल रही है। तो इंस्टीट्यूट <clears throat> अभी तक जो एग्जाम्स लेता था उसमें क्या बोलता था कि जो एमसीक्यू पेपर्स हैं, जो एग्जाम में 30 मार्क्स के एमसीक्यूज आते हैं, उसके वो पेपर्स वापस ले लेता था और बाकी 70 मार्क्स का ही पेपर क्वेश्चन पेपर घर बच्चा लेके जा सकता था और सजेस्टेड आंसर भी जो आते थे वो 70% वाले आते थे। तो वो 30% का जो एमसीक्यू के क्वेश्चंस थे और उसके जो आंसर्स थे उनकी ना होने की वजह से बड़े सारे इश्यूज भी होते थे, बच्चों को सस्पेंस बना रहता था कि किस तरह के क्वेश्चंस हैं। कुछ लोग ये दावा करते थे कि उन क्वेश्चंस में मिस्टेक थी, कुछ कहते थे हाँ नहीं मिस्टेक थी। फिर उनके जब आंसर भी चेक होते थे तो उन्हें पता नहीं चलता था ये मार्क्स ठीक लगे हैं कि गलत लगे हैं, उनके क्या आंसर्स हैं, because answers भी नहीं आते थे। जब क्वेश्चन ही नहीं आए तो आंसर्स कहाँ से आएंगे। बट कल <clears throat> institute ने नवंबर 2024 के लिए गाइडेंस जारी कर दी है, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि उनको एग्जामिनेशन फॉर्म कैसे भरना है और सब डिटेल्स हैं, बड़ी 19 पेजेस हैं उसके अंदर, और मेरे पास वो है, मैं आपके साथ यहाँ दिखाऊंगा। तो 19 पेजेस में उसने बड़े सारे आपको प्रोसीजर बताए हैं, उन्हीं में एक जगह पर एक प्रोसीजर का पार्ट लिखा हुआ है, तो आओ मैं आपको दिखा दूं जरा। <clears throat> ये 19 पेजों में से ही एक लाइन जो मैंने निकाली है वो ये, candidates will be allowed <clears throat> to take with them the MCQ papers of all subjects after the conclusion of exam from CA final exam November 24 and onwards. इसका मतलब ये कि अब हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको अपने पास <clears throat> ये अपने साथ एमसीक्यू पेपर भी ले जा सकते हैं। ये एक 19 पेज है इसके अंदर, तो आप इसको अपने पास इंस्टीट्यूट की साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये हमारे पास कल रात को ही इंस्टीट्यूट ने रिलीज की है, यानी 6 अगस्त 2024 को रात को 11:30 बजे के आसपास इंस्टीट्यूट ने रिलीज किया है, जिसको आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं इसको अटैच कर दूंगा। तो इसमें उन्होंने ये कहा है कि अब बच्चा एमसीक्यू के पेपर को घर ले जा सकता है। अच्छी बात तो है, इसके एक दो फायदे और भी हैं कि अगर क्वेश्चंस दे रहे हैं तो सजेस्टेड में आंसर भी तो आएंगे उसके।
और एमसीक्यू में सजेस्टेड कुछ होता नहीं, एमसीक्यू में तो कोई सजेस्टेड तो है नहीं कि आप बोलें कि नहीं नहीं भाई बच्चे के ऑप्शन है, ए भी हो सकता है बी भी हो सकता है, there must be one answer. इसका मतलब ये कि अगर वो क्वेश्चन में ड्राफ्टिंग एरर है या कोई गलत है, तो जिस कारण से अभी तक हम इंस्टीट्यूट को कोर्ट नहीं ले जा पाते थे, क्योंकि इंस्टीट्यूट कहता था मेरे आंसर तो सजेस्टेड है, मैं तो बता ही नहीं रहा। अब वो फंस जाएगा क्योंकि ए बी सी डी चार ऑप्शंस हैं। अगर मान लो किसी बच्चे का उन्होंने ए ठीक कर रखा है और बी सी डी गलत कर रखा है, और किसी और बच्चे ने कहा कि सर बी आंसर करेक्ट है, तो हम बोलेंगे छोड़ो सजेस्टेड को, कॉपियां निकलवा ली बच्चों से हमने, हमने कहा साहब ये देख लो ये इस तरह से चेक हुए हैं और ये कोर्ट में एक्सेप्टेबल है। अभी तक हम कोर्ट में इसलिए जाते थे और हार जाते थे, वो ये कारण था क्योंकि इंस्टीट्यूट कहता था जी मैं अपने आंसर बता ही नहीं रहा, ये तो थियोरेटिकल डिस्क्रिप्टिव आंसर है, सब्जेक्टिविटी है, कुछ भी करेक्ट हो सकता है, ये फालतू बोलते रहते हैं ये लोग। बट अब ऐसा एमसीक्यू में ना हो पाएगा। तो एक अभी आपने रिसेंटली जाना कि <clears throat> नीट के एग्जाम में भी कुछ इस तरह के इश्यूज थे और भी थे, तो अब हम भी पीछे नहीं रहने वाले। और अब जो स्टूडेंट्स को भी ये चाहे थर्टी परसेंट की बात हो, बट हम थर्टी परसेंट में अपना न्याय ले लेंगे अब। तो ये मुझे बहुत खुशी हुई। मैंने कहा बाकी इसके अलावा बहुत सारे लोग वीडियोस बनाएंगे और बाकी उस उन्नीस पेज की समरी बताएंगे, मुझे लगा वो मेरे काम की बात नहीं है, वो आप बाकी टीचर्स और बताएंगे। मेरे काम की जो बात थी मैंने आपको बता डाली। ये ऐसा अभी खाली CA Final में हुआ है, हो सकता है कल को इंटरमीडिएट में भी कर दें और फाउंडेशन में भी कर दें, और अगर वहां पर भी हो जाता तो बड़ी अच्छी बात है, उनके लिए भी बहुत अच्छा हो जाएगा। हम उम्मीद करते हैं कि अगर इंस्टीट्यूट फाइन, फाइनल में ऐसा कर रहा है तो उनके लिए भी ऐसा करेंगे। बाकी इनका कुछ पता पता नहीं है, तीन बार एग्जाम इंटर फाउंडेशन के हो रहे हैं, फाइनल के नहीं हो रहे, जबकि उनको ज़्यादा जरूरत थी उसकी। <clears throat> बट एनीवे, तो आई एम विद यू, निश्चिंत रहें। अब हम इस बार जो पेपर्स होने वाले हैं उस पर कड़ी निगरानी रखेंगे और देखेंगे कि इंस्टीट्यूट क्या करता है और क्या नहीं करता है। बाकी आपसे मिलेंगे फिर से, हमारी अक्टूबर में क्लासेस स्टार्ट होंगी एफआर की, उनके अंदर मिलेंगे आपसे और बातें वहां पर करेंगे। Thank you very much all of you and thanks for watching this video. Bye bye.